मूवी के स्टार्ट में हमें एक फैमिली दिखाई जाती है। इस फैमिली में पेरेंट्स और उनके चार बच्चे होते हैं। सबसे छोटा बच्चा वो सिर्फ छः महीने का था। चिल्ड्रन की मॉम पूरा दिन अपने बच्चों का ध्यान रखती है। बच्चों के dad most of the time घर से बाहर ही रहते हैं। अपनी फैमिली के सर्वाइवल के लिए वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्क करते हैं। बच्चों की मॉम उनके डैड को मिस करती थी। वो घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी से परेशान हो चुकी थी। इनका घर फार्म के बीच में था, इसलिए आसपास किसी और का घर भी नहीं था। इनके घर का सामान भी बहुत पुराना था। इस फैमिली की फाइनेंशियल कंडीशन भी अच्छी नहीं थी। अब मॉम को दिखाया जाता है जो बहुत अपसेट थी और ज़्यादा टाइम रोती ही रहती थी। उन्हें किसी की भी आवाज़ पसंद नहीं थी। उनके हस्बैंड ये बात नोटिस नहीं करते और इग्नोर कर देते हैं। इनका बड़ा सन जिसका नाम Jimmy था, वो अपनी मॉम की ये कंडीशन को नोटिस करता है और अपने डैड को बताता है। डैड उसे ये कह देते कि तुम्हारी मॉम डिप्रेशन में है, इसलिए उनका बिहेवियर ऐसा हो गया है। अब Jimmy के डैड उसे रेडियो चलाना सिखाते हैं ताकि वो कभी किसी की ज़रूरत पड़े तो हेल्प मांग सके। अब मॉम की हालत ख़राब होने लगती है, मिरर में देख के बातें करती है और ऐसे बिहेव करती है जैसे कि वो एबनॉर्मल हो। उसे हर जगह ब्लड ही ब्लड दिखता है। ब्लड को अपने लिप्स पे लगाकर स्माइल भी करने लगती है। डैड आज काम से घर के बाहर चले जाते हैं। मॉम को इस बात पे गुस्सा आता है और बच्चे घर में चिल्ला रहे होते हैं, जिससे मॉम का गुस्सा और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। वो फ्लोर पे प्लेट फेंक देती है। सब बच्चे साइलेंट हो जाते हैं। अब मॉम सिक्स मंथ वाले बेबी को यह कह के ऊपर ले जाती कि मुझे उसे बात कराना है। Jimmy को याद आता है कि थोड़ी देर पहले ही उसकी मॉम ने बेबी को बात करा दिया था। अब Jimmy ऊपर जाता है, वहाँ वो देखता है बेबी बेड पे है और ब्रीथ नहीं कर रहा है और बेबी की बॉडी भी कोल्ड हो गई थी। इसका मतलब बेबी मर चुका था। ये देखकर जिम अपनी मॉम को बुलाता है। तभी Jimmy की छोटी सिस्टर वहाँ आती है। उनकी मॉम उसकी सिस्टर को टॉर्चर करती है क्योंकि उसने कुछ बदमाशी की थी और उसकी मॉम सिस्टर को मारने ही आ रही थी। Jimmy अपनी मॉम को रोकता है तो उसकी मॉम उसे धक्का मारती है, जिससे Jimmy को लगता है और वो फेंट हो जाता है। अब Jimmy को होश आता है तो वो देखता है कि उसकी मॉम उसकी सिस्टर को वाटर में ड्रोन करके मारने की कोशिश कर रही है। Jimmy ये देखकर समझ जाता है कि बेबी को मॉम ने ही मारा है। अपनी सिस्टर को बचाने के लिए Jimmy अपनी मॉम पे अटैक करता है। ऐसा करने से उसकी मॉम फेंट हो जाती है और Jimmy अपनी सिस्टर को बचा लेता है। Jimmy अपने छोटे ब्रदर को नेबर के पास भेजता है जो थोड़ी ही दूर रहते हैं। थोड़ी देर बाद Jimmy की सिस्टर को होश आता है। वो अपनी सिस्टर को लेके घर के पीछे छिपने के लिए जाता है। तभी मॉम दूसरे सन को देख लेती है और उसे बार बार मिरर से मारती है, जिससे वो मर जाता है। दोनों सिबलिंग्स छुपने के लिए फार्म की तरफ जाते हैं। तभी किसी की आवाज़ आती है। आवाज़ एक ट्रैक्टर की होती है जिनमें इनकी मॉम इनका पीछा करती है। Jimmy स्टोन उठा के ट्रैक्टर की तरफ फेंकता है, जिससे उसकी मॉम डिस्ट्रैक्ट हो जाती है और वो दोनों वहाँ से आगे निकल जाते हैं। Jimmy की सिस्टर गिर जाती है। उसे उठा के Jimmy पास वाले फार्म हाउस पर चला जाता है। वहां जाके जब वो उसकी बैंडेज करता है तभी ट्रैक्टर की आवाज़ वापस आते है।
Jimmy की सिस्टर चलने की सिचुएशन में नहीं थी, इसलिए दोनों वहीं छुप जाते हैं। Jimmy अपनी सिस्टर को छुपा के खुद भी छुप जाता है। उनकी मॉम भी अब फार्म हाउस में आ गई थी। अब वो अब नॉर्मल हो चुकी थी। उनके क्लोथ पे बहुत सारा ब्लड लगा था और वो स्ट्रेंजली स्माइल कर रही थी और दूसरी तरफ वो मदरली बिहेवियर दिखा रही थी। मॉम ये बियर नहीं कर पाती कि उनके बच्चे उनसे भाग रहे हो, तो वो चीज़ों को इधर उधर फेंकती है। वो एक बड़ा सा फोक उठा के इधर उधर मारती है। तभी उन्हें अपनी डॉटर दिखती है। बच्ची बहुत स्कैर्ड थी, पर मॉम को उस पर बिल्कुल दया नहीं आती और वो अपनी डॉटर को मार देती है। Jimmy ये सब देख रहा होता है। वो सारा सामान अपनी मॉम पे फेंक के किचन में छुप जाता है, पर किसी तरह उसकी मॉम को पता चल जा रहा था कि Jimmy कहाँ छुपा है। Jimmy को और डराने के लिए उसकी मॉम चिकन के साथ बहुत बुरा बिहेव करती है। अब मॉम बचर्स वाइफ के साथ Jimmy के पीछे जाती है। Jimmy आगे बढ़ता है, तभी उसकी मॉम उस पर अटैक करती है, जिससे Jimmy के लेग्स पर लग जाती है और Jimmy के इसी लेग में नेल्स भी चुभी थी, जिससे उसे बहुत दर्द होने लगता है। Jimmy प्रे करता है कि मेरी मॉम नॉर्मल हो जाए। तभी वहाँ पर उनके नेबर का डॉग आता है और वो मॉम पे अटैक कर देता है, जिससे Jimmy वहाँ से भाग जाता है। मॉम डॉग पे अटैक करके उसके बहुत सारे पीसेस कर देती है और वहाँ बैठ जाती है क्योंकि वो बहुत थक चुकी थी। नेबर डॉग की आवाज़ सुन के वहाँ आ जाता है और मॉम उसे भी मार देती है। मॉम वापस Jimmy को ढूंढती है। Jimmy घर आ जाता है और रेडियो से अपने डैड से कांटेक्ट करने की कोशिश करता है, पर वो कर नहीं पाता। Jimmy सेफ्टी के लिए पॉकेट में नाइफ रख लेता है। मॉम जब घर आती है तो Jimmy उन्हें बाथरूम में बंद कर देता है और देखता है कि उसकी मॉम ने वो रेडियो तोड़ दिया है, पर फिर भी वो ट्राई करता है और इस बार कांटेक्ट हो जाता है। बस उसके डैड दो वर्ड्स ही सुन पाते हैं, पुलिस और हेल्प। अब मॉम बाथरूम का गेट तोड़कर उसी रूम में आ जाती है। मॉम वहाँ आके रेडियो और तोड़ देती है। किसी तरह Jimmy नाइफ से उनके लेग्स पे स्टैप कर देता है। Jimmy वहाँ से भागता है, तभी उसकी मॉम उस पर अटैक करती है, जिससे Jimmy नीचे गिर जाता है। उसकी मॉम उसका नेक दबाती है और Jimmy उन्हें पीछे धक्का देता है और नीचे चला जाता है। अब मॉम के पास गन थी। मॉम जब किचन में आती है उन्हें गैस लीक की स्मेल आती है। गैस Jimmy ने बहुत पहले स्टार्ट की थी। Jimmy के पास मैच बॉक्स था और वो अपने घर में फायर लगा देता है। ब्लास्ट की वजह से Jimmy बाहर फार्म्स में आके गिरता है और फेंट हो जाता है। तब तक Jimmy के डैड भी वहां आ जाते हैं और मॉर्निंग में पुलिस भी आ जाती है। पुलिस को तीन बच्चों की डेड बॉडीज़ मिलती है और इंजर्ड Jimmy. Jimmy को तो होश आता है, पर वो बहुत बड़े ट्रॉमा में था। थोड़े टाइम बाद Jimmy ट्रीटमेंट से ठीक हो जाता है। उसके डैड उससे मिलने आते हैं और बताते हैं तुम्हारी मॉम अलाइव है और उसी हॉस्पिटल में उनका ट्रीटमेंट चल रहा है। डॉक्टर का कहना था कि उसकी मॉम को Baby Blues वाला डिप्रेशन हो गया था, जो बेबी के बर्थ की वजह से हुआ था। वो खुद को कंट्रोल नहीं कर पाई और पागल हो गई। अब ये बताया जाता है कि मॉम वापस प्रेग्नेंट है। Jimmy ये सब बातें सुन के स्कैर्ड हो जाता है। लास्ट सीन में बताया जाता है कि मॉम को बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं था कि उन्होंने अपने बच्चों को मार दिया और उनकी कंडीशन अभी भी वर्स थी। इसी के साथ मूवी एंड हो जाती है।